हेलो गाइस, आप सभी का welcome है Vaishnavi Village food में। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी मावा gujiya. तो यहाँ पे मैंने मैदा को छान लिया है, एक गिलास के करीब पानी लिया है, मीठा तेल, घी, देसी घी है, हम मैदे में घी डालेंगे और घी को हम अच्छे से मिलाएँगे। साथ में ही डालेंगे मीठा तेल। इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मसल मसल के मिला देंगे और एकदम मतलब जब तक कि आटे में अच्छे से में मिक्स ना हो जाए। और इसमें देखिए अभी थोड़ा और जो हमने बचाया था मीठा तेल, वो भी डाल देंगे इसके अंदर।
इतना गोलू।
तो यहाँ पे देखिए एकदम थोड़ा और करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे देखिए एकदम मौन एकदम परफेक्ट लगा है। तो अब रहने इसमें थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और एक सख्त आटा लगा के तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए आटे को हमने एकदम मसल मसल के अच्छे से गूँथ लिया है और एकदम आटा लग के तैयार हो चुका है। और इसको हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने मावा लिया, यहाँ पे कढ़ाई रखी, कढ़ाई में हम सूजी डालेंगे एक कटोरी के करीब और इसको एकदम सुनहरा होने तक सेकेंगे, एकदम चलाते हुए। और यहाँ पे देखिए आधी सूजी अपनी पक के तैयार हो चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे देसी घी और देसी घी को हम अच्छे से मिलाएँगे और इसको घी डालने के बाद दो से पाँच मिनट तक और मध्य फ्लेम पे एकदम चलाते हुए पकाएँगे और एक खुशबू आने लगेगी। और इसे स्टेज पे डालेंगे हम इसमें किशमिश, गरीब राधा और इन सबको हम अच्छे से मिलाएँगे। और यहाँ पे सबको मिला के मिला लिया है। तो इसमें डालेंगे हम इलायची पाउडर और इलायची पाउडर को भी हम मिला देंगे। इलायची पाउडर डालने के बाद इसमें डालेंगे हम खोया और खोया को भी हम अच्छे से इसमें मिला देंगे ताकि सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए।
ये मम्मी।
और यहाँ पे देखिए एकदम खोए को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे।
और इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक ये ठंडा हो रहा है। ठंडा होने के बाद इसमें डालेंगे हम चीनी। चीनी मैंने पिसी हुई ली है, आप चाहें तो वैसी भी ले सकते हैं। और चीनी बुरादा को हम अच्छे से मिला देंगे। जब ठंडा हो जाए तब डालें, तभी मिलाएँ इसको। यहाँ पे हमने चीनी को भी अच्छे से मिला लिया है। थोड़ी थोड़ी करके, थोड़ी और बची थी वो भी मैंने डाल दी और इस अच्छे से मिला लेंगे। और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। 10-15 मिनट बाद देखेंगे कि अपना आटा एकदम सेट हो गया है। ये gujiya बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। तो चलिए gujiya बनाने के लिए छोटी छोटी जैसे पूड़ियों के लिए लोई रहते हैं, सेम उसी तरीके से लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा maida में पानी मिक्स किया था तो ले लिया, कुछ सूखा maida लिया, छोटी लोई करेंगे और राउंड राउंड घुमा के हल्के हाथ से बेल लेंगे। यहाँ पे मेरी बेटी बेल रही थी। इसको पूड़ी की तरह पतला बेल लेंगे हम और gujiya मेकर लेंगे, इस पे रखेंगे और इसमें एक चमचे के करीब हम इसमें स्टफिंग भर देंगे और इसको हम अच्छे से दबा के, ये एक्स्ट्रा आटा है इसको हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे एकदम gujiya बन के तैयार हुई। और इसी तरीके से हम दूसरी भी बनाएंगे। और जी maida और पानी का साइड साइड से पानी रखेंगे ताकि अपनी gujiya फ्राई करते टाइम खुले ना। और इसे इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर देंगे, सेम उसी तरीके से बना लेंगे। आप बिना पानी लगाए भी बना सकते हैं। और यहाँ पे gujiya हम बना लेंगे और इसी तरीके से हम सारे gujiya बना लेंगे। तो यहाँ पे हम पहले तेल को ज़्यादा गर्म कर लेंगे और फिर गर्म हो जाएगा तो आंच को हम धीमी रखेंगे और इसमें डालेंगे हम gujiya फ्राई करेंगे। डालते टाइम आंच मद्दी रखेंगे और जब डल जाए gujiya तो हम आंच को तेज़ कर लेंगे। इसको अलट पलट करेंगे, दोनों ओर से पका लेंगे gujiya को। तो यहाँ पे gujiya एकदम फ्राई हो चुकी हैं और इन्हें हम निकाल लेंगे प्लेट में।
इसी तरीके से हम सारी gujiya फ्राई कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे gujiya एकदम बन के तैयार हो चुकी हैं। Gujiya को मैंने सर्व कर लिया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप सभी को हैप्पी होली।